अस्सलाम वालेकुम। Welcome to fusion foods with Ruhi. तो आज मैं आपके लिए एक और Make And Freeze Recipe लेकर आई हूँ, जो कि है चाइनीज़ समोसों की रेसिपी। इसे भी हम बनाकर ज़िपलॉक बैग में पैक करके फ्रीज़ कर देंगे ताकि पूरा रमज़ान हम इसका मज़ा ले सकें। तो चले देख लेते हैं कि इसे किस तरह से बनाया जाता है। तो मैंने कढ़ाई में दो खाने के चमचे तेल लिया है। इसी के साथ मैं इसमें आधा कप प्याज डाल रही हूँ। तो मैंने spring onion का जो वाइट पार्ट होता है ना, वो यूज़ किया है। आप चाहे तो रेगुलर प्याज जो रेड ऑनियन होता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। प्याज को बस हमें थर्टी फोर्टी सेकेंड्स के लिए सौटे करना है। उसके बाद मैं इसमें एक टेबल स्पून भर के ginger garlic paste ऐड करूँगी। Ginger garlic paste को भी हमें वहाँ तक फ्राई करना है कि इसकी रॉ स्मेल ख़त्म हो जाए। इसके बाद मैं इसमें आधा कप गाजर ऐड कर रही हूँ। ये मैंने ऑरेंज वाली गाजर यूज़ की है, लाल वाली गाजर नहीं यूज़ की है, क्योंकि लाल वाली गाजरें बहुत पानी छोड़ती है और उसकी वजह से हमारी स्टफिंग बहुत गीली गीली सी मॉइस्ट होगी और समोसे उसकी वजह से नरम होने का डर होता है। इसके बाद मैं इसमें capsicum और boiled कॉर्न ऐड कर रही हूँ। तो मैंने वन फोर्थ cup capsicum ली थी और थोड़े से boiled कॉर्न लिए हैं, ये भी ऐड कर देंगे। फ्लेम को हमें थ्रू आउट मीडियम ही रखना है, सारी चीज़ हमें मीडियम फ्लेम पर बनानी है ताकि जो सब्जियां हैं उनका क्रंच बरकरार रहे और साथ ही वो हल्की सी सॉफ्ट हो जाए। बस capsicum और कॉर्न डाल के हमें कुछ देर इसे सॉफ्ट होने तक पकाना है। इसके बाद मैं इसमें दो cup cabbage डालूंगी। तो cabbage को मैंने इस तरह से लंबाई में कट कर लिया है। ये अभी आपको बहुत ज़्यादा दिख रही है, लेकिन आगे जाकर ये सॉफ्ट हो जाएगी और पूरी स्टफिंग में अच्छे से मिक्स भी हो जाएगी। तो बस cabbage भी डालकर हमें एक से दो मिनट इसे पकाना है। और इस पॉइंट पर मैं इसमें नमक डाल रही हूँ ताकि सब्जियाँ जल्दी से नरम हो जाए। और साथ ही मैं इसमें एक टीस्पून ब्लैक पेपर पाउडर और एक टीस्पून चिली फ्लेक्स भी ऐड कर रही हूँ। बस इन सब चीज़ों को हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करना है। ये सब चीज़ें जब अच्छी तरह से मिक्स हो जाए तो हम इसमें boiled noodles डालेंगे। तो मैंने 50 ग्राम noodles लेकर उन्हें boil किया था और इसमें noodles ऐड करने हैं हमें, क्योंकि ये चाइनीज़ समोसा है, इसीलिए सारे ingredients इसके वैसे ही रहेंगे जैसे एक चाइनीज़ डिश बनती है। तो noodles डाल के हमें बहुत अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है। इसके बाद मैं इसमें chicken डाल रही हूँ। तो मैंने 200 ग्राम chicken को boil करके shred कर लिया है। पानी में नमक और ginger garlic paste डाल के मैंने chicken को boil कर लिया था और उसका shred करके रखा था। वो chicken हम इसमें ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे।
और आप देख रहे हैं कि हमारी स्टफिंग ने अभी तक पानी नहीं छोड़ा है, ये काफ़ी ड्राई है, बिल्कुल इसी तरह की हमें रखनी है। तो मैं अब इसमें दो टेबल स्पून भर के डार्क soy sauce डाल रही हूँ और दो टेबल स्पून भर के ही रेड chilli sauce डाल रही हूँ। ये दोनों सॉसेस में नमक मौजूद होता है, इसीलिए आप शुरू में जब नमक डालें ना तो थोड़ा ख्याल करके ही डालें। बस ये सॉस को हमें बहुत अच्छी तरह से इन चीज़ों में मिक्स कर लेना है। इन सबको मिक्स करते हुए ही हमारी सब्ज़ियाँ नरम हो जाएंगी। इन्हें हमें मज़ीद पानी वगैरह डाल के कुक नहीं करना है, वरना स्टफिंग आपकी सारी नरम हो जाएगी और समोसे क्रिस्पी नहीं बनेंगे। तो बस मैं इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर रही हूँ और साथ साथ में सारी सब्ज़ियाँ भी है वो सॉफ्ट हो रही है। इसके बाद मैं इसमें spring onion ऐड करूँगी। तो मैंने दो मुट्ठी के जितने इसमें spring onions ऐड किए हैं। spring onion हमें लास्ट में ही ऐड करने हैं और इसके बाद बस इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और आप देख सकते हैं कि हमारी स्टफिंग कितनी अच्छी ड्राई और एकदम सूखी सूखी जैसी बनी है। बिल्कुल इसी तरह का हमें टेक्सचर चाहिए। तेल का भी हमें बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करना इस स्टफिंग के लिए। और बस ये स्टफिंग रेडी है तो गैस की फ्लेम को ऑफ़ करके मैं इसे पूरी तरह से ठंडा कर लूँगी। तो देखिए स्टफिंग हमारी ठंडी हो गई है और ये काफ़ी सॉफ्ट भी हो गई है, जैसे कि आप देख सकते हैं। और इसमें अभी तक पानी भी रिलीज़ नहीं हुआ है क्योंकि मैंने फटाफट इसे ठंडा कर लिया था। अब हमें समोसे भरने हैं तो मैं रेडीमेड समोसा पट्टी का यूज़ करती हूँ हमेशा। और ये मैंने लई बना ली है मैदा और पानी को घोलकर। तो समोसे का उसी तरह से हमें एक कॉर्नर पकड़ के अंदर की तरफ फोल्ड करना है। और ये जो हमने स्टफिंग बनाई है, ये स्टफिंग हम समोसों के अंदर भर देंगे। आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा जितनी चाहे वो भर सकते हैं। समोसे वगैरह ये जो चीज़ें हैं ना, ये बनाने में इफ्तारी के वक्त थोड़ा टाइम लगता है क्योंकि हमें स्टफिंग बनानी होती है, फिर उतने समोसे भरने होते हैं। इसीलिए मैं उनको बनाकर फ्रीज़ कर लेती हूँ ताकि इफ्तारी में बनाने में आसानी हो। जो चीज़ें फ्रीज़ करने में प्रॉब्लम हो जाती है उनको हम फ्रीज़ नहीं करते हैं, लेकिन ये सब चीज़ें बहुत आसानी से फ्रीज़ होती है और बहुत अच्छे से रह भी जाती है। ना इनको टूटने का डर होता है, ना पानी छूटने का डर होता है। इन्हें हम बहुत दिन तक, पूरा महीना दो महीना भी फ्रीज़र में रख सकते हैं। इसीलिए ऐसी सब चीज़ें हैं ना, वो हमें रमज़ान से पहले ही प्रिपेयर करके रखनी चाहिए ताकि हमारा रमज़ान में टाइम थोड़ा सा बच जाए। इसी तरह से मैं दूसरे भी समोसों को स्टफ़ कर रही हूँ। ये देखिए, मैंने अंदर की तरफ बहुत छोटा सा ही पार्ट फोल्ड किया है ताकि ऊपर लपेटने के लिए हमें ज़्यादा पट्टी मिले।
इस तरह से समोसों को शेप बहुत आता है, जैसे कि आप देख सकते हैं कि मेरे समोसे परफेक्टली ट्रायंगल शेप में बनते हैं और कोई भी कॉर्नर खुला नहीं होता है उसका। समोसे का अगर कोई एंगल खुला होगा तो उसके अंदर से तेल अंदर चला जाता है और सारी स्टफिंग हमारी है ना वो ख़राब हो जाती है। और इस तरह से जो लास्ट में कॉर्नर बचता है उसे हम लई लगाकर सील कर देंगे। और आप मेरी लई भी देख सकते हैं कि काफ़ी थिक है। ऐसी थिक ही लई बनानी है, बहुत ज़्यादा थिन नहीं बनानी है, वरना वो आगे जाकर खुल जाती है, स्टिक नहीं होती अच्छे से। तो बस मैंने जो स्टफिंग बनाई थी उसमें मेरे टोटल ट्वेंटी सिक्स समोसे बने थे और थोड़ी सी स्टफिंग बच भी गई थी मेरी। तो अब मैं इन समोसों को ज़िपलॉक बैग में पैक करके फ्रीज़ करने के लिए रेडी कर रही हूँ। सॉरी, आज मैं आपको समोसे फ्राई करके नहीं बता रही क्योंकि समोसे फ्राई करना बहुत इजी काम है। और जैसे कि आप स्टफिंग देख सकते हैं, मेरी स्टफिंग भी बहुत माशाल्लाह अच्छी बनी थी। तो आप मेरी समोसों की रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, कैसी लगी मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। मेरी वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।